नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अंजिना और आप देख रहे हैं दा खबरतार न्यूज तो चली बढ़ते हैं आज की बड़ी खबर की और शहीद मेजर आशीश का पार्तिक शरीर बिजोल पोचा अंतिम संस्कार आज रास्ति भर मा ने हाथ जोड़े बहन ने सलामी दी कश्मीर के अनतनाग में 13 सितंबर को आतंकी हमरे में शहीद होने वाले मेजर आशीश धोचक के पार्तिक शरीर को उनके पैतरक गाओं बिजोल पोचा दिया गया है उनके शब को पानी पत से बिजोल के शमशान घार तक महुचाने के दोरान एक लगबग 14 किलोमीटर की यात्रा की गई है एक दर्द भरी समय में उनके साथ ही वीरों के बीच भारी भीर जूटी थी और उन्हें विदाई देने आने वालों ने फूलों की बरसात की शहीद के अंतिम यात्रा की दोरार उनकी मा और बहने भी उनके साथ थी मा ने पूरे रास्ते हाँ जोड़े रखे जबकि बहने अपने भाई को सलाम करती रही और मात्र यही कहती रही कि मेरा भाई हमारा और देश का गर्व है उनका पार्टिक शरीर पहुँचने के बाद उन्हें उनके नए मकान में ले जाये गया जिसे वे अपने जीवन के अंतिम दो साल में बनवा रहे थे इस दुखत पल में उनके परिवार ने अपने शहीद सदसे को उनके यादगार घर में पुने लाने का संकल्प किया मेजर आशीश ने भारती सेना में अपनी जिन्दगी की आवशक चरनों से मैतवा पूर भूमिका निभाई थी उन्हें 29 रास्टे राइफल्स की सीक लाइट इन्फेंट्री में तैनात किया गया था और उन्हें 15 अगस्त को रास्टपती द्रोपती मुर्मुद्वारा सेरा मेंटल से समानित किया गया था मेजर आशीश की पतनी जोती ग्रहणी है और उनकी दो साल की छोटी सी बेटी है जिनने उन्होंने अपने अद्वोधियात्रा की दोरान छोड़ दिया था मेजर आशीश ने अपनी सिक्षा केंद्री विध्याले में पूरी की थी और बाद में बरवाला कॉलिज से बीटेक इलेक्ट्रोनिक की डिग्री प्राप्त की थी उन्होंने अपनी भारती सेना में शामलियत 25 वर्ष के उमर में पूरी कर ली थी और उन्होंने अपनी सेना की करियर को तेजी से बढ़ाया जिसके परिणाम सरूबे मेजर बन गए उन्होंने अपनी सेना की डूटी को बठिंडा 12 मूला और मेरेट में भी बताया और 2018 में राज़ोरी में पोस्ट होने का सौभागी प्राप्त हुआ यहां सिवे परिवार को साथ नहीं लेकर गए थे और पानीपत के सेक्टर साथ में किराय की मकान में रहने लगे थे मेजर आशीश का परिवार उनके पैत्रगाओं बिंजोल में रहता था जो उन्होंने दो साल पहले छोड़ दिया था अब उन्हें अपनी सेना की ड्यूटी पर जाना था उनके परिवार के सबी सदस्यों में तीन बहने हैं और उनके चाचा की बेटे भी मेजर हैं जो भाती स सेना में सेवा निर्वित हो चुकी हैं और आप पूना में ट्रेनिंग पर हैं अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें